तो गाईज यह जो आप टावर देख जो यहां पर देखें है तो कितनी दूर मैं है और मेरे को यहां पर यहां पर यह जो वाई-फ़ाई है इसका रेज वहां तक पहुंचाने लाए ठीक है तो आज का एकस्प्पीeltर में हम लोग कहीर डेखें लोग करने वाले हैं यानि कि हम लोग को यहां पर एक्सपेरिमेंट था वह सक्सेस्फुल हो चुका है तो गाइस मैं आपको बताता हूं कि actually मैं सीन क्या है मेरा जो फ्रेंड है उसके पास दो वाइफ़े कनेक्शन है एक घर में एक दुकान में प्लस उसके पास दो-तिन सिम कार्ट्स भी है तो उनमें भी रिचार्ज करोना पड़ता है तो उसने मुझे से कहा किसे कुछ सॉलिशन है तो बताओ कैसे मुझे यहां पर पर इंटरनेट का पैसे बचे तो मैंने बोला कि एक तरीका है जिससे हम लोग यह कर सकते हैं तो चलिए आपको दिखाता हूँ कि क्या तरीका है और कैसे हम लोग इस चीज को कर सकते हैं तो गाइस यह जो टावर देख रहो ना यहीं पर मेरे दोस्त का दुकान है नीचे में तो से लेके 800 मीटर के बीच में आप बोल सकते हो दूरी है तो वहां से लेके यहां तक इंटरनेट को पहुंचाना है तो गाइस सोच रहें कि यहां पर टावर से लेके सीधा अपना घर पहुंचा है तो सौट पड़ेगा ठीक है जो डिस्टन्स वोगा सौट पड़ेगा लेकिन वहां पर टेंपररे टाइप का कनेक्शन हो जाएगा ठीक है तो पोल टू पोल अगर हम लोग वायर को ले आते है तो अब हम लोग के हाँ अफ यहां पर वायर खीचवाने वाला है तो गयजिय करते लगता है लोगा रात हो जाएगा विकटा लेटी साम हो चुका है और हम नवीब बहुत दूर तक यहां पर वायर कीचना है तो देखते हैं अब तक कितना डाइम लगता है धूम बड़िय इनी का connection हो रहा है, मेरा connection हो गए गया है, मर हो गया, कब हो भाई, हम तो नहीं किये, मेडिया फैबर वाला करना बाकी है, तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, कितना ज्यादा मेहनत करना पड़ रहा है, वायर को एक जगा से दूसरे जगा पहुंचाने में, गाइस तार साइड में यहाँ पहुंच गया, अभी एक काम बाकी है, यहाँ पर सबसे जो में टेंसन था, वो connector बनाने का, विकास जो वायर है, वो तो कोई भी खीच सकता था, बट जो connector वो सबसे नहीं बनता है, कोई specialist बनता होगा, जो engineer होगा, जिसको आता हो, वो ही कर सकता है, गाइस सबसे पहले fiber cable को connect करना है, तो fiber cable को यहाँ पर connect कर दिया, उसके बाद land cable को connect करना है, अभी जो land cable है, जो geo fiber router है, उसके पीछे से मैंने निकाला हुआ, ठीक है, connect किया हुआ है, तो यहाँ पर हमारी जो land cable वो connect हो चुकी है, तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि यह ठीक है अभि यही ही चीज़ आप दुकान में भी जा के करना है वहाँ पर मीडिया कनवर्टर αυτό करना है तो हम लोग यहाँ पर दुकान में बोलत इसम प्रूसेस करना तो मीडिया कनवर्टर व्यूपर केबल वैसके बादे उसके बाद यहाँ पर लें बने पलती सब्सक्रास लाप्टॉप में इसको connect कर दिया है तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा इंटरनेट जो है वो हमारे यहाँ पर जीवाइबर से connect हो चुका है अभी speed test करके देखते हैं तो गाइस यहाँ पर अब देख सकते हो कि 30 MB पर इसके मेरा connection है जो मेरा घर पर है और यहाँ पर आने के बाद भी मेरा 30 MB पूरा का पूरा यहाँ पर full speed मिल रहा है याँनि कि हम लोग को यहाँ पर जो experiment था वो successful हो चुका है तो गाइस इंटरनेट connection तो यहाँ पर आ चुका है बड़ इसको वाइफाय में convert करने पड़ेगा connection को तो हमारे पास यहाँ पर एक router है ATL Xtreme का कोई भी router चलेगा ATL Xtreme का भी चलेगा जीओ फैवर की चलेगा बड़ यहाँ पर ATL Xtreme का यह जो router है वो काफी अच्छा वर करता है और यहाँ पर इसका range भी काफी अच्छा है तो हम इसी को यूज़ करने वाले हैं यहाँ ठीक है तो यहाँ पर कुछ भी जमेला वगरह नहीं करना है सिंपल ही सा यहाँ पर LAN cable को इसके LAN port में connect कर देना है और उसके बाद यहाँ पर हमारा काम हो जाता है खतम और यहाँ पर वाइफाई आ चुका है तो मैं अभी आपको इससे connect करके और स्पीड टेस्ट करके यहाँ पर दिखाता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो एटल एक्स्ट्रीम 5G से हमारा स्मार्टफोन connected है अभी करते हैं इसमें speed टेस्ट और देखते हैं कि हमको यहाँ पर कितना speed टेस्ट देखने को मिलता है कितना speed मिलता है विकास laptop में तो यहाँ पर फुल स्पीड मिल रहा था 30 Mbps का पर यहा यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर 30 Mbps के आसपास ही हम लोग को speed देखने को मिल रहा है 28 29 30 यहाँ पर तो काफी अच्छा speed हम लोग यहाँ पर मिल रहा है तो गाईज जो media converter यह 25 km तक जो हुआ internet को extend कर सकता है यानि कि internet cable के थुरू आपको यहाँ पर जो internet provide कर सकता है य यहाँ पर फाइबर के थुरू media converter से connect करके और यहाँ पर और बहुत सरी चीजे कर सकते हो आप media converter से यसी कि आप PC नेटवर्किंग करना चाहतो एक computer से दूसरे computer का connect करना चाहतो वो आप कर सकते हो यहाँ और यहाँ पर आप CCTV लगाना चाहतो एक जगा पर और अपने घर पर जो है उसका setup बगारा लगाना चाहते हो तो वह भी आप कर सकते हो आप बहुत दूर तक यहाँ पर जो हो सीटेवी camera को connect कर सकते हो और वह आराम से वायर्क करेगा ठीक है तो इस तरह से बहुत सरी चीजे आप कर सकते हो तो आज ही इस वीडियो में इतना ही उम्मिद करता कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो पसंद आया तो एक वीडियो को लाइक जूर से कर देजेगा चैनल को भी सब्सक्राइब कर देजेगा मैं बल दब से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम